नमस्ते बच्चों, आज हम गैफी जिराफ और उसकी मा फैनी की एक दिलचस्प कहानी सुनेंगे और दस तक शून्ये के साथ जोड सीखेंगे एक दिन गैफी घर पर खेल रही थी, उसे अचानक भूख लगी, वो दोड़ कर अपनी मा के पास गई और बोली मा, क्या मैं कुछ आम खा सकती हूँ? मुझे बहुत फूख लगी है फैनी मुस्कुराई और बोली, बिल्कुल आप घर में आम ढूण सकती हो गैफी ने पोरे घर में ढूणडा, लेकिन उसे कोई आम नहीं मिला गैफी उदास हो गई गैफी को उदास देख, फैनी ने उसे कहा गैफी उदास मत हो, क्या तुम बगीचे में जाकर आम के पेड़ से कुछ आम तोड़ सकती हो? गैफी तीजी से दोड़ कर बगीचे में गई और हाथ में छे आम लेकर लोट आई वाँ गैफी, घर में कोई आम नहीं थे या शून्य आम थे अब तुम छे आम ले आई हो, क्या तुम बता सकती हो कि हमारे घर में अब कुल कितने आम है? गैफी ने कुछ देर सोच कर जवाब दिया मेरे पास शून्य आम थे और अब मेरे पास छे आम है अगर मैं शून्य में छे जोड़ दू तो उसका उत्तर होगा छे मा, हमारे घर में अब कुल छे आम है बच्चों, क्या आपने यहां कुछ गौर किया? जब भी हम शून्य के साथ एक संख्या जोडते हैं तो कुल संख्या का उत्तर शून्य के साथ जुड़ी संख्या के बराबर ही होगा आईए, इसका एक और उदाहरन लेते हैं क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अगर मैं आठ के साथ शून्य जोड़ दूँ तो कुल संख्या कितनी होगी? बिल्कुल सही, कुल संख्या का उत्तर आठ होगा क्यूंकि शून्य का अर्थ कुछ भी नहीं है और यदि आप आठ में कुछ नहीं जोडते हैं, तो ये आठ ही होगा बच्चों, अब आप एक मज़ेदार पहेली का हल ढूंडे एक डिब्बे में साथ चोकलेटस हैं, और दूसरे डिब्बे में शून्य चोकलेटस हैं दोनों डब्बों में पुल मिलाकर कितनी चोकलेटस हैं? अपने परिवार और दोस्तों के साथ अपना ऊत्तर साजा करें इस वीडियो में हमने दस तक किसी भी संख्या के साथ शोन्य जोर न सीखा